Hello everyone, welcome to Shine Academy. तो आज के वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं class 10 के चैप्टर लाइट की एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। लाइट चैप्टर फिजिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है जिसके कॉन्सेप्ट्स आगे चल के भी इस्तेमाल होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि लाइट चैप्टर की आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही क्रिस्टल क्लियर हो जाए तो आप ये प्लेलिस्ट चेक करें जिसमें मैंने टेंथ क्लास का लाइट चैप्टर नौ लेक्चर्स में कंप्लीट कराया है। इन लेक्चर्स में लाइट चैप्टर की जो थ्योरी है और उसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो मैंने काफ़ी डिटेल में और बहुत ही सिंपल तरीके से सॉल्व कराए हुए हैं। आप इन वीडियोस को एक बार ज़रूर देखें, मेरी गारंटी है कि आपको लाइट चैप्टर में कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए अब हम लाइट चैप्टर के एक्सरसाइज के क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन में हमको बताना है कि which one of the following material can not be used for a lens. अब अगर आपको पता है कि लेंस क्या होता है तो लेंस में हमने देखा था कि रिफ्रैक्शन होता है लेंस के थ्रू, और रिफ्रैक्शन में हमने देखा था कि लाइट को एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाना पड़ता है। तो जाहिर सी बात है कि रिफ्रैक्शन होने के लिए जो लेंस है वो किस मटेरियल का होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट मटेरियल का होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वाटर से लेंस बनाया जा सकता है, बिल्कुल बनाया जा सकता है। अगर हम एक लेंस लें जो कि नॉर्मल लेंस होते हैं वो ग्लास से बनाते हैं, बट अगर हम यहाँ पे पानी भर देंगे तब भी जो रिफ्रैक्शन है वो हो जाएगा। तो इससे काम चल जाएगा। ग्लास से तो हम बनाते ही हैं, प्लास्टिक से भी आजकल हम बनाते हैं, पर अगर हम क्ले को मटेरियल लेके लेंस बनाएंगे तो वो ट्रांसपेरेंट नहीं होगा, वो ओपेक हो जाएगा, यानी कि लाइट उससे ट्रेवल आगे नहीं कर पाएगी, लाइट को इधर ही रुकना पड़ेगा और उस केस में कोई भी रिफ्रैक्शन नहीं होगा, तो उस केस में लेंस का कोई काम नहीं आएगा। तो इसीलिए इसका आंसर क्या आएगा कि क्ले से आप लेंस नहीं बना सकते। तो ये हुआ क्वेश्चन नंबर वन। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू में बोल रहा था image form by a concave mirror is observed to be virtual, erect and larger than the object, where should be the position of the object. अब अगर आपने कॉन्केव मिरर के केसेस अच्छे से देखे हैं तो आपको पता होगा कि जो छठवां केस होता है जिसमें हम ऑब्जेक्ट को पोल और फोकस के बीच में रखते हैं, उस केस में जो ऑब्जेक्ट की इमेज है वो वर्चुअल इमेज आती है और ऑब्जेक्ट की जो इमेज है वो ये सारी प्रॉपर्टीज फॉलो करती हैं। इसका मतलब ये जो सवाल मैं पूछ रहा है वो केस सिक्स्थ की बात कर रहा है जिसमें ऑब्जेक्ट पोल और फोकस के बीच में रहता है। तो इसमें हमको यही बताना है कि ऑब्जेक्ट की पोजीशन किधर होगी अगर इमेज इस तरीके से आती है। तो आप देख सकते हैं कि प्रिंसिपल फोकस और सेंटर ऑफ कर्वेचर ये ऑप्शन तो नहीं हो सकता क्योंकि आंसर क्या आएगा पोल और फोकस के बीच में, तो option D is the correct answer, बाकी सब गलत है। तो इस तरीके से सेकंड क्वेश्चन हुआ। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोल रहा है कि where should an object be placed in front of a convex lens to get a real image of the size of the object. यहाँ पे इस लाइन का मतलब क्या है कि इमेज की जो हाइट है, image height is equal to object height, क्योंकि साइज की क्या बात कर रहा है, S of the size of the object. तो इमेज की हाइट किसके बराबर आ गई, ऑब्जेक्ट की हाइट के बराबर। और अगर आपने कॉन्वेक्स लेंस के केस पढ़े हैं तो आपको पता होगा कि ऐसा कब होता है जब ऑब्जेक्ट कहाँ पे हो, टू एफ वन पे। अगर ऑब्जेक्ट टू एफ वन पे होता है तो उसकी इमेज भी टू एफ वन पे ही आती है और वो सेम साइज की ही आती है। तो इस केस में आंसर क्या आ जाएगा, twice the focal length of the lens. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हो गया है। ये सारे केस समझने के लिए आपको लेक्चर्स जाके देखने पड़ेंगे, इसीलिए मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बोला था कि आप एक बार उन लेक्चर्स को देख लीजिए, जिससे कि ये आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है spherical mirror and a thin spherical lens have each a focal length of minus fifteen centimetre, the mirror and the lens are likely to be. तो इसमें वो बोल रहा है कि एक स्फेरिकल मिरर है और एक स्फेरिकल लेंस है और दोनों की फोकल लेंथ कितनी दे रखी है, दोनों की एफ की वैल्यू है माइनस फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब हमको बताना है कि ये जो मिरर है या फिर ये जो लेंस है वो कौन सा मिरर और कौन सा लेंस है। तो हमने देखा था कि कॉनकेव के केस में, कॉनकेव मिरर के केस में उसका जो फोकल लेंथ होता है वो लेफ्ट साइड में आता है। तो स्फेरिकल मिरर अगर माइनस वाली फोकल लेंथ का है तो वो कौन सा हो जाएगा, कॉनकेव मिरर। और अगर स्फेरिकल लेंस की बात करी जाए तो कॉनकेव लेंस के केस में आप देख सकते हैं कि ये वाली जो पहली स्फेरिकल सरफेस है इसकी वजह से इसका जो फोकल लेंथ है वो भी लेफ्ट में आएगा, तो इसका आंसर भी क्या होगा, कॉनकेव लेंस। तो यहां से हम लिखेंगे कि अगर दोनों ही माइनस के हैं तो बोथ आर कॉनकेव। इस तरीके से फोर्थ का आंसर ए हो जाएगा। और अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में बोल रहा है no matter how far you stand from a mirror your image appears erect, the mirror is likely to be. इसमें बोल रहा है कि आपकी जो इमेज है वो इरेक्ट आ रही है, यानी कि खड़ी हुई इमेज है। अगर ऑब्जेक्ट सीधा है तो उसकी इमेज भी कैसी आ रही है, सीधी आ रही है, इसको बोलते हैं इरेक्ट। और इसमें बोल रहा है कि आप कहीं भी खड़े हो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, आपकी इमेज हमेशा कैसी आ रही है, इरेक्ट आ रही है। तो बताना है कि वो मिरर कौन सा मिरर हो सकता है। तो अगर आपने लेक्चर्स अच्छे से देखे हैं या फिर आपको पता है कि कॉनकेव और कॉन्वेक्स के केस में मिरर डायग्राम्स किस तरीके से बनाते हैं, तो आपको पता होगा कि कॉन्वेक्स मिरर के केस में जो कि इस तरीके से होता है, इसमें इमेज हमेशा राइट साइड में आती है और हमेशा इरेक्ट आती है। तो ये जो बोल रहा है वो कंडीशन किस में सेटिस्फाई हो रही है, कॉन्वेक्स के केस में हो रही है। और प्लेन मिरर के केस में भी जो इमेज आती है वो right side of the mirror आती है और वो भी इरेक्ट आती है। आपने देखा होगा कि अगर हम प्लेन मिरर में अपने आप को देखते हैं तो जैसे हम खड़े हुए हैं वैसे हमारी इमेज भी खड़ी रहती है और उसी को इरेक्ट बोलते हैं। तो जो कंडीशन उसने बोली है वो दोनों ही केस में सेटिस्फाई हो रही है, इसीलिए इसका आंसर सिर्फ कॉन्वेक्स नहीं आएगा। इसका आंसर आएगा या तो प्लेन मिरर हो सकता है या कॉन्वेक्स मिरर हो सकता है, दोनों में से कोई सा भी हो सकता है, क्योंकि उसने सिर्फ इरेक्ट की बात करी है। अगर वो यहाँ पे इरेक्ट के साथ डिमिनिश्ड बोल देता, अगर वो इरेक्ट के साथ डिमिनिश्ड बोल देता तो यहाँ पे हम प्लेन मिरर के केस को रिजेक्ट कर देते, क्योंकि प्लेन मिरर में जो इमेज की साइज है वो ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर होती है, बट कॉन्वेक्स के केस में इमेज की जो साइज है वो डिमिनिश्ड भी हो जाती है। ये मैं क्या बता रहा हूँ, अगर आपने रे डायग्राम्स अच्छे से देखें तो आप इस चीज़ को आसानी से समझ सकते हैं।
तो इस तरीके से इसका आंसर हो गया डी। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहा है which of the following lens would you prefer to use while reading small letters found in a dictionary. अब इसमें वो बोल रहा है कि जो लेटर्स है वो स्मॉल है, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो काफी छोटा है, ऑब्जेक्ट इज वेरी स्मॉल, ऐसा हमको गिवन है। तो आप क्या चाहेंगे कि अगर लेटर्स बहुत छोटे हैं तो वो हमको देखने में कैसे लगने चाहिए, बड़े। तो हम क्या चाहेंगे कि इमेज जो है वो कैसी आ जाए, इमेज इज मैग्नीफाइड। और मैग्नीफाइड इमेज कौन बना पाता है, तो अगर आपको रे डायग्राम्स आते हैं तो कॉनकेव लेंस तो पिक्चर से बाहर हो चुका है, अब बचा कॉन्वेक्स लेंस, और उसमें बचते हैं दो केस, पाँच सेंटीमीटर वाला या फिर पचास सेंटीमीटर वाला फोकल लेंथ का लेना है। तो एक चीज हमने पढ़ी है कि power equal to one by F, किसी भी लेंस की जो फोकल लेंथ है, फोकल लेंथ अगर छोटी होती है तो पावर बड़ी होती है, जैसा कि आप इस रेशो से देख सकते हैं। तो हम क्या चाह रहे हैं कि इमेज जो है वो काफ़ी मैग्नीफाइड हो जाए, और जितनी छोटी फोकल लेंथ होगी उतना ही बड़ा क्या आएगा, पावर आएगा, और जितना ज़्यादा पावर आएगा हमारा जो इमेज है वो उतनी ही मैग्नीफाइड हो जाएगी। तो इसके लिए हम क्या चाहेंगे कि पाँच सेंटीमीटर वाला हम लेंगे, पचास से भी काम चलाया जा सकता है, बट उस केस में मैग्नीफिकेशन इतना नहीं होगा, इसीलिए पाँच वाला हम ले लेंगे। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सिक्स हुआ। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन में बोल रहा है कि we wish to obtain an erect image of an object using a concave mirror of focal length fifteen centimetre. तो आप सबसे पहले आप देखिए कि यहाँ पे हमको गिवन में फोकल लेंथ की वैल्यू दे रखी है, कितनी है, फिफ्टीन सेंटीमीटर। और ये मिरर कौन सा है, कॉनकेव मिरर। तो कॉनकेव मिरर किस तरीके से होता है, इस तरीके से। तो इसकी फोकल लेंथ कितनी आएगी, इधर की तरफ, जो कि हो जाएगी नेगेटिव। तो हमने एफ की वैल्यू माइनस पंद्रह रख ली है। What should be the range of distance of the object from the mirror. अगर हम कॉनकेव मिरर से इरेक्ट इमेज चाहते हैं तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, ऐसा कब होता है, जब ऑब्जेक्ट को आप फोकस और पोल के बीच में रखोगे तब जो इमेज आती है वो इरेक्ट और एनलार्ज आती है। तो अगर हमारे को पता है कि फोकल लेंथ माइनस पंद्रह है तो ये डिस्टेंस हो गई जीरो यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये कितनी हो गई पंद्रह। तो जीरो से पंद्रह यानी कि पोल और फोकस के बीच में जो ऑब्जेक्ट है वो होना चाहिए। तो रेंज ऑफ डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, जीरो सेंटीमीटर टू फिफ्टीन सेंटीमीटर तक आप ऑब्जेक्ट को कहीं भी रखोगे तो इमेज जो है वो राइट हैंड साइड पे आएगी और इरेक्ट और इनलार्ज आएगी। आगे क्या बात कर रहा है, what is the nature of the image. तो नेचर क्योंकि पोल और फोकस के बीच में रखा है तो इमेज कैसी आएगी, erect and virtual. Virtual image आती है। अगर आपको कॉनकेव मिरर के रे डायग्राम पता है तो ये जो इमेज आएगी वो वर्चुअल आएगी। सिक्स्थ केस का ये रे डायग्राम है। Is the image larger और स्मॉलर, तो मैं आपको बता चुका हूं ये कैसी आती है, एनलार्ज्ड।
Draw a ray diagram to show the image formation in this case. तो जो सिक्स्थ केस है हमारे कॉनकेव मिरर का वो हमको बनाना है, जहां पे ऑब्जेक्ट कहां पे होता है, पोल और फोकस के बीच में। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर सेवन हुआ। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में बोल रहा है name the type of mirror used in the following situation. Headlight of a car में कौन सा मिरर इस्तेमाल होता है। तो अगर आपने लेक्चर्स देखे हैं तो उसमें मैंने बताया कि किस तरीके से हेडलाइट्स ऑफ अ कार में कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल होता है और उसमें भी कौन सा केस इस्तेमाल होता है कि आपने ऑब्जेक्ट को कहां पर रख दिया है, फोकस पे। इस वाले केस में क्या होता है कि जो हेडलाइट होती है उसका जो बल्ब होता है उसको फोकस पे रख देते हैं, तो जितनी भी लाइट जाती है वो कॉनकेव मिरर से टकराती है और टकरा के वापस कैसी चली जाएगी, क्योंकि फोकस से आ रही है तो सारी लाइट लौट के पैरेलल चले जाती है और इस तरीके से हमको एक पर्टिकुलर एरिया में काफ़ी ज़्यादा लाइट दिखती है। तो आप देख रहे हैं कि इस तरीके से कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल होता है हेडलाइट्स ऑफ अ कार में। अब अगर साइड व्यू मिरर या फिर रियर व्यू मिरर की बात करी जाए तो ये तो सभी को पता है कि कौन सा इस्तेमाल करते हैं, कॉन्वेक्स मिरर इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि कॉन्वेक्स मिरर हमको लार्ज फील्ड ऑफ व्यू देता है, यानी कि जब हम पीछे देखते हैं तो हमको एक बार में ज़्यादा एरिया दिख पाता है, इसीलिए हमको ज़्यादा एरिया दिखने की मदद से हम पीछे का ट्रैफिक ज़्यादा देख सकते हैं, तो हमको गाड़ी चलाने में आसानी रहती है, इसीलिए यहाँ पे कॉन्वेक्स मिरर का इस्तेमाल करते हैं। सोलर फर्नेस में वापस से हम कॉनकेव मिरर का इस्तेमाल करते हैं और इसमें कौन सा केस इस्तेमाल होता है, तो जो केस नंबर वन है जिसमें बताते हैं कि जब लाइट रे पैरेलल आती है तो वो पैरेलल आती हुई लाइट रे एक फोकस पे जाके इकट्ठी हो जाती है, जिसकी वजह से आग लग जाती है। तो सोलर फर्नेस में जो सोलर है इसका मतलब सन और फर्नेस का मतलब होता है भट्टी। तो ऐसी भट्टी जिसमें हम सूरज की रोशनी की वजह से उसमें आग लगाएं या फिर उसकी एनर्जी का इस्तेमाल करें, उसको बोलते हैं सोलर फर्नेस। और सूरज की रोशनी किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो वो मैंने आपको बता दिया है कि पैरेलल लाइट रे आती है और वो फोकस पर टकराती है और यहाँ पे हमको एक ऑब्जेक्ट लगा देते हैं जिसमें हमको एनर्जी की रिक्वायरमेंट रहती है। तो इस तरीके से यहाँ पे कॉनकेव मिरर इस्तेमाल होगा और क्वेश्चन नंबर एट हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन में बोल रहा है कि one half of a convex lens is covered with a black paper, will the lens produce a complete image of the object. तो इसका सीधा सीधा सा आंसर है यस। आप देखिए कि लाइट जो है अगर वो लेंस से दूसरी तरफ जा रही है तो इमेज तो बनेगी, क्योंकि जब भी कोई लाइट, क्योंकि जब भी किसी ऑब्जेक्ट से लाइट निकलती है तो आप ड्रॉ करते समय सिर्फ दो लाइट रे लेते हैं, बट एक्चुअली में किसी भी ऑब्जेक्ट से इनफाइनाइट लाइट रे निकलती है। तो अगर आपने इतना एरिया कवर भी कर दिया है तब भी ऊपर वाले एरिया से तो लाइट निकल रही है, अगर ऊपर वाले से निकल रही है तो वो दूसरी तरफ पहुंचेगी और दूसरी तरफ पहुंचेगी तो दूसरी तरफ इमेज तो बनेगी ही बनेगी।
तो इस वजह से इसका आंसर क्या हो जाएगा, यस लाइट रे तो दूसरी तरफ पहुंचेगी ही और इमेज तो बनेगी। अब इससे अंतर क्या आ जाएगा, तो अगर आपने ये वाला एरिया कवर कर दिया है तो उसकी वजह से क्या होगा कि लाइट का जो अमाउंट है, अमाउंट ऑफ लाइट जो कि दूसरी तरफ पहुंच रही थी वो कम हो चुकी है। तो इस वजह से ये जो इमेज आएगी वो थोड़ी सी ब्लर हो सकती है, थोड़ी सी लेस शार्पन हो सकती है, यानी कि ज़्यादा आपको अच्छे से नहीं दिखेगी, थोड़ी सी धुंधली दिख सकती है। तो बस इसका इतना अंतर हो जाएगा, बाकी इमेज तो बनेगी ही बनेगी। और बोला है इसको आप एक्सपेरिमेंटली वेरीफाई करो तो आप वेरीफाई कर सकते हैं। आप कोई एक लेंस लें और उसको आधा कवर कर दें या फिर उसको आधा तोड़ भी दें, तब भी जो इमेज है वो बनेगी ही बनेगी। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 9 हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 10 में बोल रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसकी 5 सेंटीमीटर हमको लेंथ दे रखी है, यानी कि हमको हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट गिवन है 5 सेंटीमीटर, और जो ऑब्जेक्ट होता है उसको हम हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ रखते हैं, तो एच कितना आएगा, प्लस फाइव। Is held 25 centimetre away from a converging lens. अब कन्वर्जिंग लेंस कौन सा होता है, तो जो लाइट रे को आगे जाती हुई लाइट रे को आपस में टकराने को मजबूर कर दे उसको कन्वर्जिंग बोलते हैं। तो कन्वर्जिंग कौन सा होता है, कॉन्वेक्स। तो कन्वर्जिंग से हमको पता लग गया कि ये किसकी बात कर रहा है, कॉन्वेक्स लेंस की बात कर रहा है। कॉन्केव जो लेंस होता है वो डाइवर्जिंग होता है। और इसमें ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दे रखी है 25 सेंटीमीटर, तो यू बराबर कितना आ गया है, 25 सेंटीमीटर। और क्योंकि हम ऑब्जेक्ट को हमेशा लेंस या फिर मिरर के लेफ्ट साइड में रखते हैं तो ये जो वैल्यू आएगी वो किसकी आएगी, माइनस की 25। आगे बोल रहा है कि इस वाले लेंस की जो फोकल लेंथ है वो कितनी है, 10 सेंटीमीटर। अब अगर ये कॉन्वेक्स लेंस है तो आपको पता होगा कि वो इस तरीके से बनाया जाएगा, और इसका फोकल लेंथ आप देखिए पहली सरफेस का फोकल लेंथ राइट साइड में आ रहा है, तो इसका फोकल लेंथ भी कितना ले लेंगे हम, राइट ले लेंगे। तो एफ कितना आ जाएगा, प्लस का 10, क्योंकि वो राइट साइड में जा चुका है। तो इस तरीके से आप देखिए कि हमको ये सारी वैल्यूज गिवन है। अब इसमें हमको रे डायग्राम बनाना है, वो भी अभी हम बनाएंगे। पहले हम position, size and nature of the image form कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमको यहाँ पे लेंस फॉर्मूले का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जो कि होता है one upon V minus one upon U equal to one upon F. अगर आपको मिरर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूला में कंफ्यूजन होता है तो आप याद रख लीजिए M P L N. M P L N का मतलब है मिरर में पॉजिटिव, लेंस में नेगेटिव। लेंस में नेगेटिव मतलब ये जो साइन है वो बीच में लेंस में नेगेटिव हो जाता है, और ये जो साइन है वो मिरर के केस में बीच में प्लस का रहता है। तो इस तरीके से आप याद रखेंगे तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। अब यहाँ पे लेंस फार्मूला लगाएंगे, एफ पता है, यू पता है, तो हम वी निकाल लेते हैं। तो यहाँ से वन अपॉन वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यू की वैल्यू हम रखेंगे माइनस ट्वेंटी फाइव, तो one upon V minus minus of twenty five equal to one upon plus का टेन। अब देखिए ये माइनस ये माइनस ये प्लस हो जाएगा, तो one upon V plus one upon twenty five equal to one upon ten, और वन अपॉन वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन अपॉन टेन, ये जो वन अपॉन ट्वेंटी फाइव वो दूसरी तरफ जाएगा, माइनस का वन ट्वेंटी माइनस का वन अपॉन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। और अब हम यहाँ पे एलसीएम लेंगे, टेन और ट्वेंटी फाइव का एलसीएम कितना आ जाएगा, फिफ्टी। तो यहाँ पे कितना आएगा, टेन इंटू फाइव तो फाइव आएगा, माइनस यहाँ पे कितना आएगा, टू, तो ये कितना आ गया, थ्री बाय फिफ्टी। अब ये वन अपॉन वी की वैल्यू है, अगर ये वन अपॉन वी की वैल्यू है तो हमको वन अपॉन वी नहीं चाहिए, हमको वी चाहिए, तो बोथ साइड क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल। तो वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर इसको उल्टा किया तो इसका उल्टा क्या आ जाएगा, फिफ्टी बाय थ्री सेंटीमीटर। अब आप यहाँ पे एक चीज नोटिस कर सकते हैं कि जो वी की वैल्यू आई है वो प्लस आई है, हमने अपने आप सॉल्व किया और ये अपने आप कितनी आ गई, प्लस। अगर v प्लस आया है इसका मतलब इमेज कहाँ है, इमेज लेंस के राइट साइड में है, और लेंस के अगर राइट साइड में है तो आपको कॉन्वेक्स लेंस के जो रे डायग्राम्स हैं वो पता होने चाहिए कि जब कॉन्वेक्स लेंस के राइट साइड में इमेज जाती है तो वो कैसी आती है, इन्वर्टेड आती है एंड रियल आती है। तो हमने नेचर बता दिया है, अगर वो साइज की बात कर रहा है तो हम निकाल सकते हैं मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन बराबर कितना होता है, H of image upon H of object. This is also equal to V upon U, plus का वी अपॉन यू क्योंकि हम लेंस की बात कर रहे हैं। अगर मिरर की बात करते तो ये जो मैग्निफिकेशन का फॉर्मूला है उसमें माइनस का वी अपॉन यू आ जाता। अब यहाँ पे हम एच आई हमको मालूम है, अब यहाँ पे हम एच ओ की वैल्यू लिख सकते हैं, वो ये वाली है, तो ये कितनी आ जाएगी, this is equal to H I तो हमको निकालना है, ये कितना है प्लस का पाँच, वी की वैल्यू हम निकाल चुके हैं पचास बाय तीन, और यू कितना है, यू हमको दिया है माइनस का ट्वेंटी फाइव, तो माइनस का ट्वेंटी फाइव को मैं माइनस का ट्वेंटी फाइव अपॉन वन लिख सकता हूँ। और जब फ्रैक्शन अपॉन फ्रैक्शन होता है तो नीचे वाला फ्रैक्शन उल्टा होकर ऊपर आ जाता है, तो यहाँ से एच आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, fifty by three into one upon twenty five minus का, और ये जो फाइव है ये डिवाइड में है तो इसको मैं मल्टीप्लाई में ले जा सकता हूँ, तो ये कितना आ जाएगा फाइव। तो यहाँ से ये पाँच बार कट जाएगा, ये यहाँ से दस बार कट जाएगा, तो एच ऑफ आई कितना आ रहा है माइनस का टेन बाय थ्री, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस का थ्री पॉइंट थ्री थ्री सेंटीमीटर। तो आप देख सकते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है वो प्लस का पाँच था और जो इमेज है वो माइनस की तीन हो चुकी है, यानी कि ये क्या हो चुका है, डिमिनिश्ड हो चुका है। और हाइट ऑफ इमेज नेगेटिव आ रही है, इसका मतलब वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे रही होगी, तो ये इन्वर्टेड है, ये हमको माइनस वाले साइन से पता लग रहा है। एच ऑफ आई की वैल्यू अगर माइनस आती है तो इमेज जो है वो इन्वर्टेड है। अब वो बोल रहा है कि इसका रे डायग्राम बना दो, तो रे डायग्राम बनाने के लिए आपको यहाँ पे समझना पड़ेगा कि इस तरीके से कॉन्वेक्स लेंस है, इसकी फोकल लेंथ हमको दे रखी है दस सेंटीमीटर, तो ये दस हो जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये कितना हो जाएगा, ये भी दस हो जाएगा, तो ये टू एफ वन है, और ये एफ वन है, ये दस है और ये भी दस है, तो यहाँ पे आप मार्क कर सकते हैं कि ये दस सेंटीमीटर और ये भी दस सेंटीमीटर। अब ऑब्जेक्ट जो है वो माइनस पच्चीस, यानी कि ऑब्जेक्ट जो है वो इनसे भी दूर है, यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्ट होगा, अगर ये दस है ये दस है तो इससे भी आगे पच्चीस आएगा। और इमेज कहाँ पे आ रही है, तो इमेज की वैल्यू आई थी प्लस का पचास बाय तीन, पचास बाय तीन को जब आप सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स, यानी कि अगर ये एफ टू है तो ये टू एफ टू हो जाएगा, और ये दस है, ये भी दस है, तो सोलह कहाँ पे आएगा इन दोनों के बीच में। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि जो इमेज है it is between two F two and F two, और वो कहीं इस तरीके से यहाँ पे आएगी, सोलह आप नाप सकते हो। तो ये रे डायग्राम भी बन चुका है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर टेन हो चुका है। आई होप कि आपको समझ में आया हो। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में बोल रहा है कि एक कॉन्केव लेंस है जिसकी फोकल लेंथ फिफ्टीन सेंटीमीटर है और हमको गिवन है कि वो इमेज बना रहा है ten centimetre from the lens. How far is the object placed from the lens, draw the ray diagram. तो हमको u की वैल्यू फाइंड करनी है, हमको v की वैल्यू गिवन है और हमको फोकल लेंथ भी गिवन है, और हमको ये भी पता है कि ये जो लेंस है वो कौन सा लेंस है, कॉन्केव लेंस। अगर कॉन्केव लेंस है तो इसका डायग्राम इस तरीके से आप बनाओगे। इसका डायग्राम इस तरीके से बनाओगे तो आपको दिख रहा है कि पहली सरफेस की जो सेंटर है या फिर फोकल लेंथ है वो लेफ्ट साइड में जाना चाह रही है, तो एफ की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, माइनस का फिफ्टीन सेंटीमीटर। अब अगर हम वी की बात करें तो आप रे डायग्राम्स में देख सकते हैं कि किस तरीके से जो इमेज है कॉन्केव लेंस के केस में वो हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पे ही आ रही है, इस वाले केस में भी और इस वाले केस में भी। तो हम इस चीज़ का इस्तेमाल करके इसको मान लेंगे कि जो इमेज की वैल्यू दी है वो माइनस के टेन सेंटीमीटर है, क्योंकि हमको पता है कि इमेज हमेशा कहाँ पे आएगी, लेफ्ट हैंड साइड पे, क्योंकि ये जो लेंस है वो कॉन्केव लेंस है। तो अगर आपको ये वैल्यू मालूम है तो अब हम लिख सकते हैं कि हम लेंस फॉर्मूला लगाएंगे one upon V minus one upon U equal to one upon F. अब यहाँ पे हम वैल्यूज पुट कर देंगे, वन अपॉन वी यानी कि वन अपॉन माइनस का ten minus one upon U equal to minus of one upon fifteen. ये जो माइनस है वो दूसरी तरफ जाएगा तो minus of one upon U यहाँ पे बचेगा, और ये जो वन अपॉन माइनस टेन है वो दूसरी तरफ जाके प्लस का हो जाएगा, तो one upon minus fifteen plus one upon ten. यहाँ पे टेन और फिफ्टीन का एलसीएम कितना हो जाएगा, थर्टी। यहाँ पे आएगा फिफ्टीन इंटू टू यानी कि माइनस टू, और यहाँ पे आएगा टेन इंटू थ्री यानी कि प्लस का थ्री, और ये वन अपॉन यू की वैल्यू है माइनस के साथ। यहाँ पे माइनस वन अपॉन यू कितना आ चुका है, वन अपॉन थर्टी। तो इसका उल्टा कर देंगे तो माइनस यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थर्टी, और ये जो माइनस है दूसरी तरफ पहुंचाएंगे तो यू बराबर कितना आ चुका है, माइनस का थर्टी सेंटीमीटर।
और अगर आपका u निगेटिव में आया है, इसका मतलब ये वैल्यू ठीक है, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा हम लेफ्ट हैंड साइड पर ही पुट करते हैं और ऐसा माइनस से हमारा शो भी हो रहा है। तो इस तरीके से ये जो ऑब्जेक्ट है वो लेफ्ट हैंड साइड पे आ चुका है और वो 30 सेंटीमीटर की दूरी पे है, ये हम फाइंड कर चुके हैं। अब इसका हमको रे डायग्राम बनाना है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि एक लेंस बना लो कॉनकेव, और इसमें हमको गिवन है कि फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर की है, तो यहाँ से एफ वन और टू एफ वन आप प्लॉट कर सकते हो, फिर यहाँ पे आप एफ टू और टू एफ टू प्लॉट कर सकते हो। फिर आपको अगर पता है कि फोकल लेंथ 15 की है तो ये डिस्टेंस कितनी हो जाएगी 15, ये डिस्टेंस भी कितनी हो जाएगी 15, और ये भी कितना होगा 15 का, और ये भी कितना हो जाएगा 15। ऑब्जेक्ट किधर रखा हुआ है तो माइनस तीस, तो पंद्रह पंद्रह ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है टू एफ वन की तरफ। और इमेज कहाँ आ रही है तो इमेज आ रही है 10 सेंटीमीटर, जो कि करीब यहाँ पे कहीं आ जाएगा। और क्योंकि ये कॉनकेव लेंस है तो आपको पता है कि इमेज कैसे आने वाली है, डिमिनिश्ड आने वाली है। तो इस तरीके से आप रे डायग्राम बना सकते हैं। आपको यहाँ पे रेज और बनानी पड़ेंगी, तो अगर आपको कॉनकेव लेंस के डायग्राम आते हैं तो आपको डिस्टेंस इस तरीके से बनानी है, और ये रे डायग्राम कंप्लीट है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 11 हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 12 में बोल रहा है an object is placed at a distance of 10 centimetre from a convex mirror of focal length 15 centimetre, find the position and nature of the image. तो इसमें आपको सारी चीजें गिवन है कि एक कॉन्वेक्स मिरर है तो वो इस तरीके से आप बना सकते हो। इसमें ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस हमको गिवन है 10 सेंटीमीटर, तो यू बराबर कितना हो जाएगा 10 सेंटीमीटर। और आपको पता है कि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पर रखा जाता है, इसीलिए इसकी वैल्यू कितनी आएगी नेगेटिव की। फोकल लेंथ हमको दे रखी है 15 सेंटीमीटर, तो एफ बराबर कितना हो जाएगा 15 सेंटीमीटर। आप देख सकते हैं कि इसका सेंटर इधर आने वाला है, तो इसकी फोकल लेंथ भी इधर आएगी, तो ये कितने का आ जाएगा प्लस का 15। अब हमको इमेज के बारे में बात करनी है, तो v हमको फाइंड करना है। आपको पता है कि मिरर फॉर्मूला क्या होता है कि one upon v plus one upon u equal to one upon F. इसका हम इस्तेमाल करते हैं, यहाँ पे जो वैल्यूज है इसको हम पुट कर देंगे, तो one upon v, one upon v plus one upon minus का ten equal to one upon fifteen. इसको सॉल्व करेंगे, वन अपॉन वी, ये जो माइनस का टेन है प्लस माइनस माइनस हो जाएगा और ये माइनस इधर चले जाएगा, तो one upon fifteen plus one upon ten. LCM लेंगे, एलसीएम आएगा थर्टी, इसका टू टाइम्स और इसका three times one upon v की वैल्यू। तो वन अपॉन वी कितना आ रहा है five by thirty which is one by six, तो वी कितना आ जाएगा, दोनों का उल्टा कर देंगे तो वी की वैल्यू आ गई सिक्स सेंटीमीटर। अब वी प्लस का आ रहा है, इसका मतलब जो इमेज है वो कहाँ पे आएगी, मिरर के राइट में, और कॉन्वेक्स मिरर के केस में ऐसा होना भी चाहिए था, तो ये आ गया प्लस का सिक्स सेंटीमीटर। अगर कॉन्वेक्स मिरर है तो नेचर ऑफ द इमेज हम सवाल के स्टार्टिंग में ही बता सकते हैं। कॉन्वेक्स मिरर जब भी होता है तो नेचर इमेज का कैसा होता है, इरेक्ट एंड वर्चुअल।
इसके अलावा उसने पोजीशन पूछी थी, हम बता चुके हैं, तो ये सवाल कंप्लीट हो चुका है। इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 12 हुआ। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 में बोल रहा है कि magnification produced by a plane mirror की वैल्यू अगर आती है प्लस वन, तो इसका मतलब क्या है वो हमको बताना है। तो देखिए मैग्निफिकेशन का मतलब क्या होता है, सबसे पहले हम वो समझते हैं। तो मैग्निफिकेशन क्या है, एक रेशियो है हाइट ऑफ इमेज का हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट से, जिसको कि हम शॉर्ट में लिख देते हैं एच डैश अपॉन एच। अब आप देखिए कि कोई भी रेशो है अगर उसकी वैल्यू वन के बराबर आती है, ऐसा कब होता है, जैसे न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर, ये एक रेशो है एन अपॉन डी, इसकी वैल्यू वन कब आएगी, जब ऊपर वाला नीचे से पूरी तरीके से कट जाएगा तो ये किसके बराबर आ जाएगा, वन। तो यहाँ पे मैग्निफिकेशन की वैल्यू किसके बराबर आ रही है, वन के बराबर आ रही है। इसका सीधा सीधा सा मतलब है कि एच डैश की वैल्यू किसके बराबर हो गई, एच के बराबर हो गई। इसका मतलब क्या हो गया कि हाइट ऑफ इमेज किसके बराबर हो चुकी है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट के बराबर। और आप देखिए कि प्लेन मिरर में ऐसा होता भी है, प्लेन मिरर में जो भी ऑब्जेक्ट है उसकी जब इमेज आती है तो उसका जो साइज होता है वो बिल्कुल सेम होता है, और ऐसा आना भी चाहिए था, इसीलिए मैग्निफिकेशन वन का क्या मतलब है वो आप समझ रहे होंगे। अब प्लस का क्या मतलब है वो आपको समझना चाहिए। तो प्लस बताता है कि जो इमेज है वो इरेक्ट है या इन्वर्टेड है। अगर पॉजिटिव मैग्निफिकेशन आता है तो इमेज जो होती है वो इरेक्ट होती है, और नेगेटिव अगर मैग्निफिकेशन आता है तो इमेज हमेशा कैसी आएगी, इन्वर्टेड आएगी। अब यहाँ पे पॉजिटिव का मतलब क्या है कि इरेक्ट इमेज है, और प्लेन मिरर के केस में जो इमेज होती है वो इरेक्ट भी होती है। तो इस तरीके से प्लस वन का क्या मतलब है अब वो आपको समझ में आ रहा होगा। ये हुआ क्वेश्चन नंबर 13। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 14 में बोल रहा है कि एक ऑब्जेक्ट है जिसकी 5 सेंटीमीटर की लेंथ है, यानी कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमको दे रखी है 5 सेंटीमीटर, और आपको पता है कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर की तरफ हमेशा ऑब्जेक्ट रखा जाता है, इसका मतलब ये वैल्यू कितने की आएगी, प्लस की। Placed at a distance of 20 centimetre in front of a convex mirror. तो अगर 20 सेंटीमीटर दिया है तो ये क्या है, ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस, तो यू की वैल्यू कितनी हो गई, 20 सेंटीमीटर। और ऑब्जेक्ट हमेशा मिरर के लेफ्ट में रखा जाता है तो ये कितने आएगा, नेगेटिव। और रेडियस ऑफ कर्वेचर हमको गिवन है वो कितनी है, 30 सेंटीमीटर। अब ये प्लस की है कि माइनस की, तो कॉन्वेक्स मिरर अगर है तो कॉन्वेक्स मिरर किस तरीके से होता है, इस तरीके से, और इसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो राइट में आएगा, तो ये किसकी आ गई, प्लस की। पर रेडियस ऑफ कर्वेचर का हमारा कोई इस्तेमाल नहीं है, तो हम यहाँ से फोकस निकाल लेंगे। हमको पता है कि आर इक्वल टू कितना होता है, टू एफ, तो यहाँ से एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आर बाई टू, यानी कि प्लस का 15 सेंटीमीटर। तो हमको क्या क्या बताना है, position of the image, nature and size of the image. तो देखिए कॉन्वेक्स मिरर अगर आ गया है तो नेचर तो हम डायरेक्ट बता सकते हैं, वो कैसा आ जाएगा, इरेक्ट एंड वर्चुअल।
क्योंकि कॉन्वेक्स के केस में और कोई केस होता ही नहीं। और अगर बात करें पोजीशन की तो वो हम फाइंड कर लेते हैं, यानी कि हमको v की वैल्यू बतानी है और साइज बताना है, यानी कि हमको h डैश भी फाइंड करना है। तो ये सब हम फाइंड कर लेते हैं। मिरर के केस में फॉर्मूला लगेगा one upon V plus one upon U equal to one upon F. सारी वैल्यूज हमको पता है, हम इसको पुट कर देंगे। One upon V plus one upon minus twenty equal to one upon F, यानी कि वन अपॉन फिफ्टीन। ये जो प्लस माइनस है वो माइनस हो जाएगा और माइनस वन अपॉन ट्वेंटी दूसरी तरफ जाएगा तो वन अपॉन वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, one upon fifteen, minus one upon twenty दूसरी तरफ जाएगा तो प्लस का वन अपॉन ट्वेंटी हो जाएगा। एलसीएम लेंगे फिफ्टीन और ट्वेंटी का एलसीएम सिक्सटी आ जाएगा, तो यहाँ पे आएगा फोर टाइम्स फिफ्टीन इंटू फोर और ट्वेंटी इंटू थ्री यानी कि थ्री टाइम्स। ये कितना आ गया seven by sixty, one upon V की वैल्यू है। बट हमको वन अपॉन वी नहीं, हमको वी चाहिए, तो दोनों का उल्टा कर देंगे तो सिक्सटी अपॉन सेवन सेंटीमीटर इसकी क्या आ जाएगी वैल्यू। अब ये v की वैल्यू आ चुकी है और अब हमको h डैश बताना है, तो हमको पता है कि मैग्निफिकेशन बराबर क्या होता है, h डैश अपॉन h, और ये जो वैल्यू है वो किसके बराबर होती है, v अपॉन u माइनस का। मिरर के केस में मैग्निफिकेशन माइनस के साथ आएगा इधर और लेंस के केस में पॉजिटिव। तो इस वैल्यू को हम यहाँ पे इस्तेमाल कर लेंगे। हमको h डैश निकालना है, हमको एच ओ यानी कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट पता है, तो ये कितना आ जाएगा, h डैश तो फाइंड ही करना है, h की वैल्यू हमको गिवन है पाँच सेंटीमीटर प्लस का, माइनस तो माइनस लगा ही हुआ है, v की वैल्यू हमने निकाल दी है प्लस का सिक्सटी बाय सेवन। आप देख सकते हैं कि v अगर प्लस का आया है तो इसका मतलब वो वर्चुअल ही होगा, क्योंकि प्लस v का मतलब है कि image right hand side of the mirror बन चुकी है। माइनस का सिक्सटी अपॉन सेवन हमने v की वैल्यू रख दी है और u की वैल्यू कितनी आ रही है, माइनस का ट्वेंटी, और माइनस ट्वेंटी को मैं माइनस ट्वेंटी अपॉन वन लिख सकता हूँ, माइनस से माइनस गया, रेशो अपॉन रेशो होता है तो नीचे वाला उल्टा होकर ऊपर चले जाता है, तो एच डैश अपॉन फाइव की वैल्यू कितनी आ गई, sixty upon seven into one upon twenty, ये इससे कट जाएगा थ्री टाइम्स, तो एच डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, three by seven into five, ये कितना आ गया फिफ्टीन बाय सेवन सेंटीमीटर, जो कि लगभग लगभग टू पॉइंट समथिंग आ जाएगा। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट था पाँच का, इमेज आ रही है टू सेंटीमीटर समथिंग की, तो डिमिनिश्ड हो चुकी है कि नहीं, और कॉन्वेक्स के केस में डिमिनिश्ड होनी भी चाहिए थी। एच डैश जो है वो प्लस का आ गया है सॉल्व करने के बाद, इसका मतलब इमेज जो है वो इरेक्ट भी आई है। तो इस तरीके से पूरा का पूरा क्वेश्चन हो चुका है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोल रहा है एक ऑब्जेक्ट है जिसका साइज सेवन सेंटीमीटर दे रखा है, तो हम लिख लेंगे एच ऑफ ऑब्जेक्ट यानी कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दे रखी है सेवन सेंटीमीटर, और ये हमेशा प्लस की होती है क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर रखेंगे। Placed at 27 centimetre in front of a concave mirror, तो इस बार कॉनकेव मिरर का सवाल आ गया है और 27 सेंटीमीटर पे प्लेस किया गया है, यानी कि यू की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस का 27 सेंटीमीटर, क्योंकि ऑब्जेक्ट हमेशा लेफ्ट में लेते हैं तो यू कितना आ गया माइनस का। इसके बाद बोल रहा है फोकल लेंथ कितनी है 18 सेंटीमीटर, तो अगर कॉनकेव मिरर है तो कौन सा केस होगा, ये वाला केस होगा। तो इसकी फोकल लेंथ आपको दिख रही है लेफ्ट में ही आ रही है, तो ये कितना हो गया माइनस एटीन। आगे बोल रहा है what distance from the mirror should a screen be placed so that a sharp focused image of an object can be obtained. अब यहाँ पे स्क्रीन को प्लेस करने का क्या मतलब है, तो आपने कॉनकेव मिरर के रे डायग्राम्स में देखा होगा कि पाँच केस शुरू के ऐसे होते हैं जिसमें रियल इमेज बनती है, और रियल इमेज की खासियत है कि आप उसको स्क्रीन पे ऑब्टेन कर सकते हो। स्क्रीन पे ऑब्टेन कर सकते हो मतलब वर्चुअल इमेज जो होती है वो आप देख तो सकते हो बट आप उसको किसी स्क्रीन पे ला नहीं सकते हो। रियल इमेज का क्या मतलब है कि इस रियल इमेज को आप स्क्रीन पे प्रोजेक्ट कर सकते हो, जिस तरीके से आपने मूवीज में देखा है कि पीछे से जो प्रोजेक्टर होता है वो स्क्रीन पे एक इमेज को प्रोजेक्ट करता है, तो वो रियल इमेज होती है, इसीलिए उसको प्रोजेक्ट किया जा सकता है। बट वर्चुअल इमेज को आप सिर्फ देख सकते हो, उसको स्क्रीन पे प्रोजेक्ट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे वो पूछ रहा है कि हम जो स्क्रीन है उसको किधर रख दें कि इमेज जो है वो उसी स्क्रीन पे बन जाए। तो बेसिकली इस चीज़ का मतलब ये है कि वो इमेज की डिस्टेंस पूछना चाह रहा है कि वो किधर है, और इसी चीज़ को पूछने का ये दूसरा तरीका है। और यहाँ से आपको समझना है कि अगर स्क्रीन प्लेस करने की बात कर रहा है इसका मतलब रियल इमेज ही आएगी। अगर आप इतना समझ गए तो अब सवाल में कुछ नहीं है, आपको यू पता है, एफ पता है, तो आप फटाफट से क्या निकाल लेंगे, वी। वो कितना हो जाएगा one upon V plus one upon U equal to one upon F, और ये कितना है one upon V plus one upon minus का twenty seven equal to one upon minus का एटीन। ये जो प्लस माइनस है वो माइनस होगा और माइनस ट्वेंटी सेवन दूसरी तरफ जाएगा, तो one upon V equal to minus का वन अपॉन एटीन प्लस का हो जाएगा one upon twenty seven. LCM लेंगे, ये कितना आ जाएगा फिफ्टी फोर, ये हो जाएगा माइनस थ्री क्योंकि एटीन इंटू थ्री होता है, ये हो जाएगा प्लस का टू, तो one upon V, one upon V बराबर कितना आ चुका है माइनस का वन अपॉन फिफ्टी फोर, और उल्टा कर देंगे दोनों तरफ तो वी की वैल्यू कितनी आ गई माइनस का फिफ्टी फोर सेंटीमीटर। अब आप यहाँ से देख सकते हैं कि अगर v की वैल्यू माइनस का 54 है, इसका मतलब जो इमेज है वो left hand side of the mirror में ही बनी है, और कॉनकेव के केस में ऐसा होता है तो इमेज कैसी बनती है रियल, ये आपने रे डायग्राम्स में देखा होगा। तो v की वैल्यू कितनी आ गई माइनस का 54 सेंटीमीटर। अब अगर हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट दी है तो हमको हाइट ऑफ इमेज भी बतानी पड़ेगी। नेचर ऑफ इमेज कैसा हो चुका है रियल एंड इन्वर्टेड, क्योंकि जो कॉनकेव है उसमें जब रियल इमेज बनती है तो इमेज कैसी आती है इन्वर्टेड आती है। और अगर साइज की बात करें तो आप यहाँ से बोल सकते हो कि H dash upon H is equal to minus of V upon U. ये क्या होता है मैग्निफिकेशन, ये भी मैग्निफिकेशन है, ये भी मैग्निफिकेशन है। इसका इस्तेमाल करके हम हाइट ऑफ इमेज निकाल लेंगे। ये कितना आ जाएगा, एच डैश की वैल्यू हमको फाइंड ही करनी है तो उसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। एच की वैल्यू हमको दे रखी है seven centimetre, this is equal to minus of minus fifty four V की वैल्यू है अपॉन यू की वैल्यू कितनी है माइनस का ट्वेंटी सेवन। ये वाला माइनस से ये वाला माइनस गया, सत्ताईस से चौवन गया दो बार, माइनस टू, तो एच डैश बराबर कितना आ गया है माइनस सेवन इंटू टू यानी कि माइनस फोर्टीन सेंटीमीटर।
तो आप देख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट था सेवन सेंटीमीटर का और हाइट आ गई उसकी फोर्टीन सेंटीमीटर की, इमेज आ गई है फोर्टीन सेंटीमीटर की, यानी कि जो इमेज है वो कैसी हो चुकी है, एनलार्ज हो चुकी है, क्योंकि इमेज जो है वो ऑब्जेक्ट के साइज से बड़ी आ गई है। और माइनस का क्या मतलब है कि इमेज जो है वो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे आई है, इसीलिए मैंने पहले ही बोल दिया था कि इमेज कैसी आती है, इन्वर्टेड आती है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 15 हो चुका है। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 16 में बोल रहा है कि power of a lens minus two dioptre दी है, what type of lens is this. तो पावर क्या होती है, वन अपॉन एफ, और अगर पावर नेगेटिव है माइनस टू, तो वन अपॉन एफ कितना आ गया माइनस टू के बराबर, तो एफ बराबर कितना आ गया माइनस वन अपॉन टू, क्योंकि हमने बोथ साइड क्या कर दिया रेसिप्रोकल, और ये वैल्यू किसमें आती है मीटर में। तो एफ की वैल्यू कितनी आ गई माइनस जीरो पॉइंट फाइव मीटर, जिसको हम अगर सेंटीमीटर में कन्वर्ट करें तो ये कितना आ जाएगा फिफ्टी सेंटीमीटर नेगेटिव का। अब किसी भी लेंस की अगर फोकल लेंथ नेगेटिव है, फोकल लेंथ नेगेटिव किसकी होती है, कॉनकेव लेंस की, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दिस इज कॉनकेव लेंस. और ये आपको याद भी रखना है, कॉनकेव लेंस जो होता है उसकी फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, और कॉनकेव लेंस जिन लोगों की दूर की नज़र खराब होती है उनको दिया जाता है, जैसे कि मेरा जो चश्मा है वो भी कॉनकेव लेंस ही उसमें इस्तेमाल हुआ हुआ है। और जिन लोगों की पास की नज़र खराब होती है तो उनको कॉन्वेक्स लेंस दिया जाता है, और कॉन्वेक्स के केस में जो पावर होती है, जो नंबर आता है वो प्लस का आता है। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 16 हो चुका है। अब हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17 की तरफ। A doctor has prescribed a corrective lens of plus 1.5 diopter. Find the focal length of the lens. Is the diverge is the prescribed lens diverging or converging? तो पावर अगर 1.5 है वो भी प्लस की, तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि प्लस की पावर होती है तो लेंस कौन सा हो जाता है, कॉन्वेक्स लेंस। और कॉन्वेक्स अगर लेंस है तो वो कौन सा है, कन्वर्जिंग, क्योंकि कन्वर्जिंग लेंस कैसा होता है जो लाइट को पास आने पे मजबूर कर दे। और पावर अगर गिवन है तो फोकल लेंथ निकाल सकते हैं P equal to one by F. तो यहाँ से वन बाय एफ की वैल्यू कितनी हो गई है वन पॉइंट फाइव, पॉइंट हटाएंगे नीचे टेन आएगा, ये कितना हो जाएगा थ्री बाय टू, फाइव से काट दिया है। तो वन अपॉन एफ अगर थ्री बाय टू है तो एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दोनों का उल्टा कर देंगे तो two by three, this is equal to zero point six six metre, this is our answer. तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 17 भी हो चुका है और आपका जो लाइट चैप्टर है उसकी एक्सरसाइज के सारे सवाल कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप कि आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे। अगर आपको अभी भी कोई डाउट आता है तो आप वीडियो को दोबारा से देख सकते हैं, और अगर आप सच में थ्योरी सीखना चाहते हैं तो जैसा कि वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था, आप लाइट के जो लेक्चर्स हैं 9 लेक्चर्स आप देख लीजिए, मैं गारंटी देता हूं कि आपके लाइट में कभी भी कोई डाउट नहीं रहेंगे। तो इस तरीके से ये वीडियो ख़त्म होता है। आई होप कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। वीडियो कैसा लगा CMENT करके ज़रूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE कर दीजिए, और आपके किसी दोस्त को ये लाइट चैप्टर में दिक्कत आती है तो आप इस वीडियो को अपने दोस्त के साथ भी SHARE कर सकते हैं। आपके कोई डाउट्स अभी भी रह जाते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आ रही है। आज की वीडियो के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।